इंडिया में सबसे बहतरीन वाटर हीटर को एक कंपणी बनाती है तो वो है हैवल्स आज मैं समझे इस वाल एक Electrical and Electronics Engineer आपके लिए लाया हूँ हैवल्स का लेटिस्ट और शायर इंडिया का सबसे स्मार्ट स्टोरेज एलेक्रिक वाटर हीटर अडोनिया आई 15 लीटर कैपसिटी में जो बहुत सी अमेजिंग फीचर्स के साथ हाल ही में लॉंच हुआ है सारे फीचर्स डिसकस करेंगे इस गीजर के साथ ही हम इसमें एक्चुली वाटर फिल करके चलाके इन फीचर्स को आज टेस्ट आउट करेंगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो की शुरुआत करते हैं गीजर काफी हेवी है दूसरे ब्रैंट्स के 15 लीटर वाटर हीटर से तो लगता है हाई कॉलिटी हेवी मेटीरियल का ही इसमें इस्तमाल हुआ है हम भी एक इलेक्रिकल स्टोर नॉइडा में रन करते हैं और मैं पूरे विश्वाश के साथ कह सकता हूँ कि जादतर लोगों का एक्सपिरियन्स हैवल्स के साथ अच्छा ही रहता है अडोनिया आई में आने वाले सभी कॉंपनेंट्स को मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले एक सेफ प्लग इसमें आपको मिलता है जो किसी भी तरह के करेंट लीकेश से आपको बचाता है अक्सर गीजर्स में करेंट लीकेश की परिशानी लोगों को होती है उस केस में ये गीजर को आटोमेटिक आफ करने का काम करता है एक मल्टी फंशनल वाल्व इसमें मिलता है जो चार फंशन्स परफॉर्म करता है उन्हें अब भी हम डिसकस कर लेंगे fasteners कहां पे लगाने हैं उसके लिए एक easy guide बस इन sticker को wall पे आप लगा दो और दो points पर drill कर दीजिए 133 page का detailed instructions manual hevels देता है यहां पर यहां fasteners भी galvanized करके दिये हैं जिसमें ना तो rusting होगी और geezer को भी अच्छे से wall पे hold करके रखेगा इस geezer को आप online भी खरीज सकते हो description में मैंने links डाल दिये हैं यहां पर connection pipes के end पे durable plastic है तो अकसर जो यहां पर rusting होने का chance रहता है वो यहां पर बिलकुल नहीं रहने वाला इन pipes के साथ अब geezer आपके सामने है इसे देखिए और आगे बढ़ने से पहले हम लोग हैवल सडोनिया आई के features को detail में यहां पर समझ लेते हैं तो यहां पर आप अपने सामने हैवल सडोनिया आई के features देख सकते हो सबसे पहले 15 लीटर और 25 लीटर में company ने launch किया है warranty की बात कर लें तो 7 year की warranty आती है inner tank पे 4 years की heating element पे जो की काफी जादा है और 2 years की comprehensive warranty मिलती है wifi से आप इसे control कर सकते हो और remotely कहीं से भी आप इस geezer को control कर सकते हो addonia eye के अगर हम display की बात करें तो temperature का आपको display मिल जाता है feather touch मिल जाता है जिससे आप असानी से temperature को control कर सकते हो color changing LEDs मिल जाती है जैसे जैसे temperature वड़ता है geezer का उस तरीके से color जो है change होता रहता है जिससे आपको असानी से पता लग जाता है कि आपका पानी गरम हुआ है desired temperature पर या नहीं चौक प्रूफ है जो मैंने अभी safe luck के बारे में आपको detail में बताया तो वो एक बड़ी unique चीज है वज़स के सारे geezers के अंदर आपको मिलती है फैरो glass coated tank meaning कि basically glass line tank है और company का कहना है कि steel का जो tank इन्होंने लगाया है वो काफी heavy duty है जैसे कि geezer में उठा रहा था जब निकाल रहा था box से तो मुझे भी feel हुआ कि काफी heavy है 15 liter के हिसाब से इसका वज़न जो है company ने 9.6 kg बताया है और पानी डालने के बाद 25 kg इसका वज़न हो जाता है इस geezer का puff insulation के साथ आता है तो पानी देड़ तक करम रहता है alexa ok google के साथ भी आप इसको operate कर सकते हो तो voice control से भी आप इसे चला सकते हो सारे iot features इसके अंदर है multifunctional valve है जो चार functions करता है वो यहां पर लिस्ट कर दिये हैं और एक heavy duty and order rod भी यहां पर लगा दिये है ताकि tank की ओपर resting की problem ना हो hitting element पर resting की problem ना हो तो यह भी बहुत अच्छी अब यहां घीजर को करीब से देखिए यहां आपको feather touch control मिल जाता है जिससे आप temperature को 25 degree से 75 degree तक adjust कर सकेंगे और center में आपको temperature display मिलता है अब यहां पर जो product की बनावट है body का जो plastic material company ने इस्तमाल कर रहा है वो देखने में बहुती premium लगता है घीजर बहुती शांदर है अग ECB को repair कर सकते हैं तो geyser को छेडने की जुरुत नहीं पड़ेगी असानी से repair भी यहां पर हो जाएगा five star के rating में यह आता है 2000 watt का geyser है और company claim करती है कि zero से 50 degree के temperature पर यह geyser 20 minute के अंदर पहुच सकता है जो कि पहले Adonia की जो models आते थे उनसे एक improvement ही है back side पे अगर आप देखो हो कि हमने पानी का connection geyser के साथ कर दिया है और geyser को on कर दिया है अभी जो पानी का temperature है वो 34 degrees का है और धीरे धीरे temperature जो है बढ़ रहा है आपके सामने हापर और आप LED को देख सकते हो कि कितने ही जादा सुन्दर लग रही है हमने अंधेरा भी कर दिया है ताकि आप प्रॉप जो हमारे टेस्ट में निकला है वो 39 degrees Celsius से 75 degrees Celsius तक इस geyser को पौचने में लगा 21 मिनट का समय जो की बहुती decent समय है मेरे हिसाब से और color आप देख सकते हो कि कितने अच्छे तरीके से बहुती smoothly colors जो है वो change हो रहे हैं यहाँ पर मैं थोड़ा साब को बता दू तो 35 degrees पे जब गीजर होगा तो आपको blue color नजर आएगा ए लेडी का 45 degrees तक पहुचते वह धीरे-धीरे color change होगा और वो pink तक पहुचेगा और अगेन 55 degrees तक धीरे-धीरे color temperature change color change होकर वो purple तक पहुचेगा then 75 degrees तक जाते-जाते वो amber color के अंदर आ जाएगा जो कि उसका highest heating point तक यह पहुच जा US दोनों पर available है आप अपने details डाल दो name, email id और जो आपने product खरीदा है Hevels का वो आप डाल दो अपना mobile number डाल लो एक six digit का pin वगेरा set कर लो तो आपका जो है Hevels का account बन जाएगा आप as a user register हो जाएंगे अप गीजर को अपनी app में आपको डालना है तो आपको उसके लिए wifi चा जाएगा और pairing mode के अंदर आ जाएगा तो आपको उसके बाद करना क्या है कि इसको add कर लेना है थोड़ी सी देर लगती है इसको add होने में मैंने थोड़ा सा वीडियो को fast forward कर दिया है यहाप तो एक बार गीजर आपको अपने गीजर का एक name डालना है तो मैंने यहाँ पर name जाल दिया है और simply आप यहाँ पर अब यूस करना शुरू कर सकते हो बहुत सारे features इसके अंदर आपको दिये गए हैं सबसे पहला simple feature है कि आप temperature को control कर सकते हो अलग-अलग modes दे दिये हैं यहाँ पर lukewarm warm hot और सबसे very hot के अंदर आपको दे दिया है automation भी आप set out कर सकते हो कितन में कुछ भी इस गीजर के बारे में पूछना है तो पूस्ट लीजिएगा मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में बाई एंड टेक केर